नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है विनय। दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से मैं आप सभी लोगों को बताऊंगा जो UP NHM के ऊपर ऑफिशियल केस हुआ था। दोस्तों, अभी मैंने एक वीडियो बनाकर डाला था जिसमें मैंने आप सभी लोगों को दिखाया था, लेकिन दोस्तों वो जो आप सभी लोगों को रिसिप्ट दिखाई थी वो दोस्तों पुरानी थी, तो उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूं। अब मैं आपको जो नई रिसिप्ट है उसको दिखा देता हूं विद प्रूफ के साथ। तो फ्रेंड्स, पूरा वीडियो को अंत तक देखिएगा और जो गलती हुई मैं उसके लिए सॉरी बोलना चाहता हूं आप सभी दर्शकों से। तो दोस्तों चलिए आप सभी लोग को दिखा देते हैं जो ओरिजिनल है, आप सभी लोग को मिलान करके भी दिखा देते हैं, जिससे काफ़ी बच्चों के मन में डाउट था वो सभी डाउट मैं आप सभी लोग को क्लियर कर देता हूँ। जैसे यहाँ से आप सभी लोग देख रहे होंगे जो चार सप्ताह का यहाँ से जवाब राज्य सरकार से मांगा गया था, उसके बाद यहाँ से जो न्यायमूर्ति मंजू रानी चौहान थी, उसके बाद यहाँ से पंचर पंकज कुमार वर्मा व अन्य सभी लोग थे, उसके बाद यहाँ से जो अधिवक्ता थे एम ए सिद्दीकी थे। तो दोस्तों अब यही चीज़ मैं आपको जो आपका ऑफिशियल कोर्ट का केस है उसमें इसको वेरीफाई करके आप सभी लोगों को दिखा देता हूँ दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ आप सभी लोग को जो ऑफिशियल कोर्ट का रिसिप्ट है यहाँ से देखने को मिल रहा होगा। यहाँ से जो आपका कोर्ट केस का नंबर है वो सारी चीज़ें यहाँ से दिख जाएगी। उसके बाद यहाँ से जो Pankaj Kumar Verma and five others लोग हैं उनका भी नाम यहाँ से आप सभी लोग को देखने को मिल जाएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को किस पर किया गया है, state of UP and two others के ऊपर यह जो केस किया गया है उसका भी यहाँ से आपको प्रूफ देखने को मिल जाएगा। उसके बाद जो मेन यहाँ से अधिवक्ता हैं दोस्तों यहाँ से जिसे एम ए सिद्दीकी, जिनका पूरा नाम मुजीब अहमद सिद्दीकी है, उनका भी नाम यहाँ से आप सभी लोग को देखने को मिल जाएगा, जो कि काउंसिल ऑफ पार्टिएंटर हैं। वहाँ पूरा डिटेल आप यहाँ से देख सकते हैं कि मुजीब अहमद सिद्दीकी या केस के वकील हैं। यहाँ से सारी चीज़ें आपको देखने को मिल जाएगी और क्या-क्या सारी चीज़ें यहाँ से हनेबल मिस्टर मंजू रानी चौहान जो यहाँ पर जज हैं वो भी आप सभी लोगों को देखने को मिल जाएगा। तो दोस्तों जो इसकी अगली सुनवाई है वह दोस्तों यहाँ से फोर वीक का आपको टाइम दिया गया है, जो कि आप लोग यहाँ से पढ़ लेंगे तो आप लोगों को लिखा है ये कि counsel pray for and the granted for four weeks. तो यहाँ से आप सभी लोग को देखने को मिल जाएगा कि फोर वीक के लिए यहाँ से जवाब मांगा गया है। उसके बाद इनको ये भी लिखा है, आप लास्ट में देख सकते हैं कि if you any may be filed within two weeks trans after, तो ये दो वीक के अंदर भी इनका जवाब आ सकता है। तो दोस्तों यहाँ से जो लिस्ट है, जो इसकी सुनवाई है दोस्तों, वह आपके सत्ताईस पाँच दो हज़ार बाईस, मतलब दोस्तों ये सत्ताईस मई दो हज़ार बाईस को आपकी इसकी सुनवाई है। दोस्तों ये आपकी छब्बीस अप्रैल को सुनवाई नहीं है, ये आपकी सत्ताईस मई 2022 को इसकी सुनवाई है। और यह जो ऑर्डर डेट आप सभी लोग को दिया गया है दोस्तों, यह आपके तेरह चार, तो दोस्तों यह तेरह चार तेरह अप्रैल 2022 को यह किया गया है केस। तो दोस्तों यहाँ से आप सभी लोगों को दिख जाएगा, पूरी प्रूफ के साथ मैंने दिखा दिया है। जो भी गलती मुझसे हुई मैं उसके लिए क्षमा मांग लिया हूँ आपसे दोस्तों। तो ज़्यादा जानकारी के लिए वीडियो के साथ बने रहें और चैनल को सब्सक्राइब करके रखें। कोई भी छोटी से छोटी अपडेट आती है तो सबसे मैं पहले मैं देने का प्रयास करता हूँ। Thanks for watching.